इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Astyfer Z Capsule एक स्वास्थ्य पूरक है जिसका उपयोग मुख्य रूप से आयरन, मिथाइलकोबालामिन और फोलिक एसिड की कमी से संबंधित पोषण संबंधी अनीमिया के प्रबंधन और प्रबंधन के लिए किया जाता है। ये शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं और फोलेट के स्तर को बढ़ाने में मदद कर सकता है। ये बढ़ी हुई ऊर्जा और चयापचय के लिए ऑक्सीजन परिवहन और हीमोग्लोबिन निर्माण में भी सहायता कर सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, फेरस फ्यूमरेट यानी कि आयरन शरीर में आयरन के भंडार की पूर्ति करता है और हीमोग्लोबिन के उत्पादन में सहायता करता है। दो, एल हिस्टिडाइन एक अमीनो एसिड है जो विकास, क्षतिग्रस्त ऊतकों की मरम्मत और रक्त कोशिकाओं के निर्माण में सहायक है। तीन, एल लाइसिन एक अमीनो एसिड है और एक निर्माण प्रोटीन के रूप में कार्य करता है जो समग्र वृद्धि और विकास और प्रतिरक्षा में सुधार के लिए महत्वपूर्ण है। चार, ग्लाइसिन एक अमीनो एसिड है जो प्रोटीन बनाने में मदद करता है जो ऊतक और हार्मोन रखरखाव के लिए आवश्यक होते हैं। पाँच, पायरिडॉक्सिन हाइड्रोक्लोराइड प्रोटीन, वसा और कार्बोहाइड्रेट चयापचय और लाल रक्त कोशिकाओं और न्यूरोट्रांसमीटर के निर्माण में शामिल है। छह, फोलिक एसिड शरीर को लाल रक्त कोशिकाओं को बनाने में मदद करता है जो शरीर के अंगों में ऑक्सीजन की उचित आपूर्ति सुनिश्चित करता है। सात, मिथाइलकोबालामिन एक विटामिन बी बारह कोएंजाइम है जो मस्तिष्क के स्वास्थ्य का समर्थन करने और तंत्रिका माइलिनेशन को बढ़ावा देने में मदद कर सकता है। यह एक आवश्यक पोषक तत्व है जो शरीर को स्वस्थ लाल रक्त कोशिकाओं और तंत्रिका कोशिकाओं को बनाने में मदद कर सकता है। आठ, जिंक प्रतिरक्षा को बढ़ावा देने और शरीर के ऊतकों के विकास को बढ़ावा देने में मदद करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।